नमस्ते दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। जैसे कि आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं, मेरे पास एक एलजी का पोर्टेबल टीवी है। पोर्टेबल टीवी यानी कि 14 इंच का टीवी। इस टीवी में जो समस्या हुआ है, इस तरह का समस्या अक्सर देखने को मिल जाता है। ये समस्या हर कोई सीआरटी टीवी में क्यों होता है और इसका वजह क्या है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, ये जो समस्या है, ये समस्या वोल्टेज का वजह से हुआ है। वोल्टेज पिक्चर ट्यूब में अच्छी तरह न मिलने का वजह से ये समस्या हुआ है। हमें पिक्चर ट्यूब में जो छवि दिखाई देता है, ये वोल्टेज से बनता है और ये वोल्टेज ट्रांजिस्टर से होके पिक्चर ट्यूब में इनपुट होता है। पिक्चर ट्यूब में लगा हुआ सीआरटी बेस में तीन ट्रांजिस्टर होता है। वो तीन ट्रांजिस्टर कलर ड्राइव ट्रांजिस्टर होता है और उन कलर ड्राइव ट्रांजिस्टरों में तीन कलर का वीडियो सिग्नल इनपुट होता है, ग्रीन, रेड और ब्लू। और ये तीन कलर का वीडियो सिग्नल टीवी का सर्किट बोर्ड में लगा हुआ मेन आईसी से सीआरटी बेस में इनपुट होता है। तो जब तक सीआरटी बेस को वोल्टेज बराबर नहीं मिलेगा, तब तक सीआरटी बेस बोर्ड में लगा हुआ ट्रांजिस्टर पिक्चर ट्यूब में वीडियो सिग्नल इनपुट नहीं कर पाएगा। पिक्चर ट्यूब में वीडियो सिग्नल का साथ वोल्टेज भी इनपुट होता है। तो आखिर क्यों ये वोल्टेज सीआरटी बेस बोर्ड में नहीं पहुंच रहा है, चलिए इसे जानें। CRT base board supply 180 voltage filter करने के लिए एक कैपेसिटर लगाया जाता है। ये कैपेसिटर खराब हो जाने से सीआरटी बेस बोर्ड को वोल्टेज बराबर नहीं मिलता है। इसका वजह से टीवी में इस तरह का समस्या होता है। ये जो कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर ज़्यादातर 10 M F D two fifty volt का होता है। इसका वजह से CRT base board supply voltage filter नहीं होता है और सीआरटी बेस बोर्ड को वोल्टेज बराबर नहीं मिलता है। इसका वजह से टीवी में इस तरह का समस्या होता है। इस टीवी में जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, इस कैपेसिटर का टर्मिनल रस्ट का वजह से टूट गया है, इसलिए 180 वोल्ट बराबर नहीं है। तो चलिए इस कैपेसिटर को बदलें। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, मैंने कैपेसिटर बदल दिया है। अब पिक्चर ट्यूब को वोल्टेज बराबर मिलना चाहिए और इस टीवी का पिक्चर भी ठीक हो जाना चाहिए। तो चलिए इस टीवी को आगे से देखें, ये टीवी ठीक हुआ है कि नहीं। ये लीजिए दोस्तों, ये टीवी अब बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो दोस्तों, आप लोगों को मालूम हो ही गया होगा 180 वोल्ट कमज़ोर हो जाने से एक सीआरटी टीवी में क्या समस्या हो सकता है। तो दोस्तों, इस तरह का नॉलेजेबल वीडियो और देखना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर नहीं किया है तो। साथ में कमेंट, लाइक, शेयर कीजिए और हो सके तो मुझे सपोर्ट भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।